जय शिवराय, जय शाहू, जय भीम। आज जानते हैं हम National Overseas Scholarship के बारे में। इसमें शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के लिए 125 सीटें होती है, जो कि पोस्ट ग्रेजुएट और पीएचडी के लिए दी जाती है। उसमें से भी 30 परसेंट जो सीट होती है वो गर्ल्स के लिए रिजर्व होती है। इसका क्राइटेरिया ये है कि आपका जो इनकम है वो आठ लाख से कम होना चाहिए। दूसरी बात ये कि आपकी जो ग्रेजुएशन में परसेंटेज होनी चाहिए वो होनी चाहिए साठ के ऊपर। अब ये परसेंटेज कैसे गिने, तो ये परसेंटेज गिनते हैं फर्स्ट ईयर से लेकर फाइनल ईयर तक, और उसका जो एवरेज आएगा वो सिक्सटी से ऊपर होना चाहिए। थर्ड थिंग is that कि जो आपकी यूनिवर्सिटी रैंकिंग होगी वो थ्री हंड्रेड के अंडर आनी चाहिए। लेकिन मैं पर्सनली ये सजेशन दूंगा कि आपकी यूनिवर्सिटी रैंकिंग अगर टॉप फिफ्टी में हो तो आपका जो scholarship पाने का जो परसेंटेज है ना वो बढ़ जाता है। एक और चीज़ कि जो आपको जो ऑफर लेटर मिलेगा वो अनकंडीशनल होना चाहिए, कुछ कंडीशन नहीं होनी चाहिए यूनिवर्सिटी की। ये सब चीज़ अगर आप कर लेते हो तो आपके चांसेस इस scholarship को लेने के बढ़ जाते हैं और आप, आप हो सकता है कि इस scholarship के पात्र हो। तो अगले वीडियो में हम देखेंगे कि महाराष्ट्र government की scholarship कितने बच्चों को दी जाती है और उसका क्राइटेरिया क्या है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।